नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Examपुर में। हम Examपुर कलम से क्रांति, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। जितने भी मेरे प्यारे साथी जुड़े हैं सभी लोगों को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। और सारे लोग एक बार जल्दी से जुड़ जाइए, फिर हम लोग सेशन को स्टार्ट करेंगे। ओके डियर, सभी लोगों को गुड मॉर्निंग, सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। और सारे लोग जल्दी से जुड़ जाइए, आज बहुत ही बेहतरीन सेशन हम लोगों का होने वाला है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं सेशन को। Good morning. आज का सबसे पहला सवाल क्या है ये देखते हैं हम लोग। लिखा है जीवाणुओं में श्वसन स्थल, जो जीवाणु होता है उसमें रेस्पिरेटरी, रेस्पिरेटरी साइट्स कहाँ होता है? बैक्टीरिया में। जल्दी से बताइए, जीवाणुओं का श्वसन स्थल, जीवाणुओं में जो श्वसन स्थल होते हैं वो कहाँ होते हैं? जल्दी से बताइए। जीवाणुओं में श्वसन स्थल है, जीवाणुओं का कौन सा है जो श्वसन स्थल है? जीवाणुओं का श्वसन स्थल, तो जो जीवाणुओं का जो श्वसन स्थल होता है उसको हम लोग कहते हैं मिसोसोम। क्या कहा जाता है? जीवाणुओं के बैक्टीरिया के श्वसन स्थल को कहते हैं हम लोग मिसोसोम कहा जाता है। जीवाणुओं के श्वसन स्थल को हम लोग मिसोसोम कहते हैं। क्या कहते हैं? मिसोसोम कहा जाता है। यह बैक्टीरिया में यहाँ पाया जाता है। और आपको पता होगा वायरस और बैक्टीरिया में एक अंतर हमने बताया था, वायरस और बैक्टीरिया में क्या अंतर है। वायरस जो है एक विशेष परिस्थिति में जीवित रह सकता है, लेकिन बैक्टीरिया के लिए ऐसा कुछ नहीं है। गर्मी हो, ठंडा हो, बरसात का मौसम हो, कोई भी जलवायु में यह बैक्टीरिया हमारा जीवित हो सकता है। और मिसोसोम, इसके श्वसन स्थल को हम लोग कहते हैं मिसोसोम, इसके श्वसन स्थल को हम लोग कहते हैं मिसोसोम। जितने भी मेरे प्यारे साथी हैं सभी लोग एक बार जल्दी से जुड़ जाइए और सेशन को शानदार तरीके से, सेशन को जो है शानदार तरीके से एक बार शेयर कर देंगे। ओके, चलते हैं हम लोग अगले सवाल में। निलय की भित्ति आलिंद की भित्ति से डैश होते हैं। तो आपको पता है आपके हृदय में चार चैम्बर होते हैं, आपके हृदय में चार चैम्बर होते हैं, दो निलय और दो आलिंद के चार चैम्बर आपके हृदय में होते हैं। जैसे मेढक में आपने देखा होगा तीन चैम्बर होते हैं, आदमी में चार चैम्बर होते हैं। तो यहाँ पे सवाल हमारा क्या है कि निलय की जो भित्ति है वो आलिंद की भित्ति से, आलिंद जो होता है ऊपरी हिस्सा को हम लोग आलिंद कहते हैं और नीचे निलय, निलय से जो वैक्यूम मारा जाता है ये पूरे बॉडी में सप्लाई होता है। तो निलय की भित्ति जो होती है ज्यादा पावरफुल होती है, ज्यादा मजबूत होती है, ज्यादा मोटी होती है। तो क्या होगा, तो ये जो होता है ज्यादा मोटी होता है, थिकर ज्यादा होता है। निलय की जो भित्ति होती है ये चार ब्लॉक है, मान लो आपके हृदय में चार ब्लॉक हैं सर, एक ब्लॉक, ये दूसरा ब्लॉक और ये तीसरा और ये चौथा। तो नीचे का जो दोनों ब्लॉक होता है उसे हम लोग निलय कहा जाता है। क्या बोलते हैं इसे? निलय कहा जाता है।
निलय कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पे आप थोड़ा लिख लीजिएगा निलय। तो निलय जो होता है, निलय की भित्ति ज्यादा मोटी होती है, तो A is the correct answer, A जो होगा आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अगला सवाल आपका क्या है, ये आपका ग्रुप डी का है, सोलह ग्यारह दो हजार अठारह शिफ्ट थ्री का क्वेश्चन है। तो ये सब क्वेश्चंस को एक बार अच्छे से आप करते रहिए। ओके, निम्नलिखित में कौन सा हृदय के कार्य को उपयुक्त रूप से बताता है? तो हृदय के कार्य को प्रॉपर वे में कौन बताता है? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, इकोकार्डियोग्राम, स्टेथोस्कोप या लिपिड प्रोफाइल? जल्दी से बताइए। हृदय के कार्य को, हृदय के कार्य को प्रॉपर वे में कौन बताता है साहब? हृदय के कार्य को अभी तक बहुत सारे साथी जुड़ चुके हैं और बहुत लोग अभी तक जुड़े नहीं हैं। मैंने आपको बोला है कि डेली 11 बजे हमारा पूरा प्रयास रहता है कि 11 बजे मैं आ जाऊं और आप भी लाइव आ जाएं, पूरे सेशन को एक एक क्वेश्चंस को, ये सारे ऑथेंटिक सवाल। निम्नलिखित में कौन सा हृदय के कार्य के उपयुक्त रूप को बताता है? हृदय के कार्य को उपयुक्त रूप से बताता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं? इसका जो आंसर आया इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, एक है इकोकार्डियोग्राम। तो हम लोग का जो करेक्ट आंसर क्या आएगा सर? करेक्ट आंसर आएगा ए नंबर आपका करेक्ट आंसर इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, जिसको आप नॉर्मली ईसीजी कहते हैं। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम जो है ये आपका करेक्ट आंसर होगा, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। क्या होगा करेक्ट आंसर? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। इसी के माध्यम से, इसके माध्यम से हृदय के गति को सही तरीके से प्रॉपर वे में बताया जाता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम से। समझ में आ रहा है ना? कभी देखते होंगे अस्पताल में कोई भर्ती है, ये चल रहा होता है, ये क्या हो रहा होता है? चल रहा होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे, मानव रक्त में सबसे बड़ी कणिकाएं क्या है? मानव रक्त की सबसे बड़ी कणिकाएं, आरआरबी ग्रुप डी का। मानव रक्त की सबसे बड़ी कणिकाएं कौन सा है? मानव रक्त में सबसे बड़ा पार्ट किसका है? मानव रक्त की सबसे बड़ी कणिकाएं। तो यहां जो होगा, यहां पे मानव रक्त को देखेंगे अगर, तो मानव रक्त में वाई डब्ल्यू बी सी जो है ये सबसे बड़ी कणिकाएं होती है, डब्ल्यू बी सी श्वेत कोशिकाएं। अभी हमारा क्या है, अभी हमारा जो टारगेट है सर कि पूरे मार्च में जितने भी 2018 के क्वेश्चन है इसको पहले समाप्त कर दें, मार्च या 15 अप्रैल तक। 15 अप्रैल तक का क्लास होगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, एक भी क्लास को आप मत छोड़िएगा। आपको जितने भी लगभग यूथ पब्लिकेशन की जो भी बुक है हमारे पास, पुराने बुक जिससे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, उसके सारे क्वेश्चंस को मैं 15 अप्रैल तक टारगेट रखा हूं। एक बार सारे क्वेश्चंस करा दो, उसके बाद आपका न्यूमेरिकल स्टार्ट करेंगे। मानव शरीर में मौजूद निम्नलिखित कोशिकाओं में किसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया किसमें नहीं पाया जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया जो है लाल रक्त कोशिका होगा या कोशिका यकृत कोशिका होगा, मांसपेशी कोशिका होगा, श्वेत रक्त कोशिका होगा। तो लाल रक्त कोशिका रेड ब्लड सेल जो होते हैं आरबीसी में, हमने क्या बताया, आरबीसी में जो है माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो नहीं पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया जिसको पावर हाउस कहा जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया जो है किसमें नहीं पाया जाता है? रेड ब्लड सेल में। रेड ब्लड सेल जो होते हैं, रेड और लाल रक्त कणिकाएं, लाल रक्त कोशिकाओं में जो है माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो नहीं पाया जाता है।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन अभी देखेंगे, आपका अगला सवाल क्या होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, इनमें से कौन सा रक्त समूह यूनिवर्सल दाता माना जाता है? यूनिवर्सल दाता माना जाता है, कौन से रक्त समूह को यूनिवर्सल दाता माना जाता है? यूनिवर्सल दाता माना जाता है ए बी ओ दाता बोला गया है। जब दाता बोला जाता है तो ये लिस्ट हमने कई बार आपको कराया है। यूनिवर्सल दाता, ब्लड ग्रुप से आपके सवाल, विटामिन से आपके सवाल, प्लांट किंगडम से आपके सवाल, डाइजेस्टिव सिस्टम के सवाल, ये सब सवाल पूछे ही जाएंगे। समझ में आ रहा है ना? हमने बोला ब्लड, तो आप देखें universal donate blood, donate blood everyone क्या होगा? ओ जो है, हमने दो ट्रिक बताया था इसमें याद रखने, आप हमेशा कंफ्यूज होते हैं, ए बी में कंफ्यूज होते हैं और ओ में कंफ्यूज होते हैं, ए प्लस ए बी में आप कंफ्यूज होते हैं। ब्लड ग्रुप जो है receive blood from everyone जो होता है वो ए बी प्लस ए बी वाले होते हैं। रिसीव ब्लड फ्रॉम एवरीवन, किसी का भी ब्लड ग्रहण कर सकता है, किसी का भी ब्लड ग्रहण कर सकता है ए बी ब्लड ग्रुप वाले। और दाता में होगा तो ओ होगा, तो आपका correct answer B is right answer, B आपका करेक्ट आंसर है, बी आपका जो है करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम चलते हैं, अगला सवाल, इनमें कौन इन डैश के पचने के लिए शाकाहारी की लंबी और छोटी आंत होती है? तो खरगोश का हमने बताया था शेर की अपेक्षा खरगोश का छोटी आंत ज्यादा लंबी होती है क्योंकि वो शाकाहारी होता है और शाकाहारी जो है पेड़ पौधे खाते हैं, उसमें सेलुलोज पाया जाता है। क्या पाया जाता है? सेलुलोज। और पादप कोशिका भित्ति जो होती है, पादप कोशिका का जो वाल होता है, सेल वाल होता है, वो सेलुलोज का बना होता है। पादप कोशिका का जो दीवार होता है वो किसका बना होता है? वो आपका सेलुलोज का बना होता है। किसका बना होता है? पादप कोशिका का जो दीवार होता है, पादप कोशिका का जो दीवार होता है वो आपके सेलुलोज का बना होता है। किसका बना होता है? सेलुलोज का आपका बना होता है, पादप कोशिका का जो दीवार होता है। साथी, कोई दिक्कत, कोई समस्या? तो आंसर अभी जो आपका क्वेश्चंस करा रहे हैं ये सारा हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन एक्यूरेट होना चाहिए। ये सारे क्वेश्चन में आपको कोई भी क्वेश्चन में डाउट नहीं होना चाहिए। निम्नलिखित में कौन सा विकल्प लाल रुधिर कणिकाओं के बारे में सही नहीं है? रेड ब्लड सेल के बारे में गलत स्टेटमेंट है। आरबीसी के बारे में पूछा, कार्य ऑक्सीजन एवं कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन करना, इसकी आकृति वृत्तीय और उभयतल होता है, इसकी लंबाई 5.7 यूएम से लेकर होती है या हीमोग्लोबिन मौजूद होता है। तो रेड ब्लड सेल के बारे में क्या गलत है? तो C is the right answer. लंबाई चौड़ाई की कोई बात नहीं है, तो सी जो होगा यह गलत स्टेटमेंट दिया गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करें, हृदय की मांसपेशियां कैसा होता है? तो हृदय की जो मांसपेशियां होती है, नॉर्मली आपने मांसपेशियों के तीन रूप पढ़े होंगे कि तीन प्रकार के मांसपेशी होते हैं। तो हृदय की मांसपेशी आप देखिए कैसा होता है, शाखा युक्त युक्त होता है, मतलब इसमें कई ब्रांचेस पाए जाते हैं। हृदय की जो मांसपेशियां होता है, वही तो सवाल पूछा है, हृदय की मांसपेशियां, अपने हृदय की मांसपेशियां कैसी होती है? वो शाखा युक्त होती है, कई ब्रांचेस आपको दिख रहे होंगे और उसमें एक कोशिकीय होते हैं। देखिए यहाँ पे अशाखित नाभिक एवं एकल नाभिकीय, यहाँ पे क्या होता है, बेलनाकार होता है, शाखित होते हैं, मतलब बेलनाकार तो होगा ही, शाखित मतलब ब्रांचेस भी होंगे, और एकल नाभिकीय होता है, यूनिसेलुलर होता है। तो B is the correct answer. जो हृदय की जो मांसपेशियां होती है वो शाखित होते हैं, कई शाखाएं पाए जाते हैं इसमें, बेलनाकार आकृति के होते हैं, बेलनाकार आकृति के होते हैं और एकल नाभिकीय होते हैं। अब ये भी क्वेश्चन RRB ग्रुप डी पाँच दस दो हजार अठारह शिफ्ट टू। अभी हमने सारे क्वेश्चंस को फिर एक बार रिवाइज कराना स्टार्ट किया है और कल और परसों से अगर होगा मतलब नेक्स्ट वीक से, तो हम चैप्टर वाइज जितने भी क्वेश्चन मिले हैं दस पंद्रह दिन में दो हज़ार अठारह के सारे क्वेश्चन, मतलब पूरे क्वेश्चंस को एक बार बहुत अच्छे तरीके से रिवाइज करा देंगे, सारा ओरिजिनल सवाल और ऑथेंटिक सवाल। अब जो हमारे साथ शुरू से जुड़े होंगे उनको बहुत आसान लग रहा होगा, हो सकता है कुछ लोग क्लास भी ना करेगा, अब मुझे आसान लग रहा है, लेकिन आपको ये करना ही होगा, करना होगा ही होगा। पादप में सबसे प्रचुर मात्रा में क्या उपस्थित होता है? लोहा, नाइट्रोजन, कार्बन या मैग्नीशियम। तो आप जब इस क्वेश्चन को देखते हैं तब क्या क्या पता होना चाहिए? लोहे के बारे में भी बहुत सारी चीज पता होना चाहिए कि पृथ्वी पर दूसरा सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला धातु क्या है? लोहा है। यह जलवाष्प के साथ अभिक्रिया करता है। लोहे पे जंग लगना एक रासायनिक परिवर्तन है। लोहे पे जंग लगने से लोहे का वजन बढ़ता है। समझ में आ रहा है ना? तो आपका इसमें जो प्रचुर पादपों में प्रचुर मात्रा में क्या पाया जाता है? कार्बन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। क्या पाया जाता है? पादप में जो प्रचुर मात्रा में पाया जाता है वो कार्बन पाया जाता है। B is the correct answer. B जो है आप लोगों का बहुत करेक्ट आंसर आया है, बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत आसानी के साथ आप आंसर कर पा रहे होंगे। रेगिस्तानी पौधे के बाह्यतम त्वचा में एपिडर्मिस के एक मोटी मोमी परत पाई जाती है, वो क्या होता है? रेगिस्तानी पौधा हमने बताया था, ये हमारा रेगिस्तान का पौधा है और रेगिस्तान में धूप बहुत तेज होता है। जैसे अपने अभी बिहार में अपने गर्मी के सीजन में कितना खतरनाक धूप होता है सर, तो इसको तो डेली मिलता है वैसा धूप। तो इसके ऊपर एक क्या होता है, एपिडर्मिस ऊपरी त्वचा का ऊपरी हिस्सा होता है, उसके ऊपर एक कम्बल जैसा लेयर होता है जिसको हम लोग कहते हैं क्यूटिल कहा जाता है। क्या बोलते हैं? क्यूटिल बोला जाता है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट क्यूटीन बोला जाता है, ये आपके क्या करता है कि धूप से बचाता है, गर्मी से बचाता है, वाष्प उत्सर्जन से बचाता है। पानी का ऐसा ही अभाव है तो मरुस्थलीय पौधे को एक लेयर, एक कम्बल जैसा चीज दे दिया जाता है, तभी वह आसानी से मरुस्थल में भी जीवित रह पाता है, तभी वह आसानी से जीवित रह पाता है। तो ग्यारह का जो आंसर होगा B is the right answer, cutin आपका करेक्ट आंसर होगा। चलिए सभी लोग एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए। ओके, बहुत स्लो तरीके से आप लोग जुड़ते हैं सर क्लास में, हमने डेली बोला है सर, अभी आप क्लास किसी भी परिस्थिति में एब्सेंट मत कीजिए। पांच मिनट भी क्यों लेट हो रहे हैं? ग्यारह क्वेश्चन हो चुके हैं।
सर मैं आज से जुड़ा हूं, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन हम जो चलते हैं, अगला सवाल आपका, वाष्पोत्सर्जन द्वारा जल के हानि को कम करता है, ये क्यूटिन जो ऊपर का लेयर होता है। अगला, फेफड़े में जो श्वसन गैसों का आदान प्रदान कहाँ से होता है? फेफड़ों में, जल्दी से बताइए फटाफट। चलिए, अब इतने बड़े बड़े अक्षर भी आपको नहीं दिख रहे हैं तो कोई बात नहीं है। तो बी नंबर आपका करेक्ट आंसर आया, बी नंबर। आ, कई लोगों का सी नंबर आया है। देखिए फेफड़ा, फेफड़ा में नॉर्मली ये छोटा छोटा वल्व देखे होंगे जिसको हम लोग कृपिका कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कृपिका कहा जाता है। और कृपिका के माध्यम से फेफड़ों में श्वसन गैस का जो आदान प्रदान होता है वो कृपिका के माध्यम से होता है, कृपिका के माध्यम से होता है। और इसमें छोटे छोटे होल पाए जाते हैं, ये फिल्टर भी करने का काम करता है कृपिका, ये फेफड़ा में पाया जाता है। ये कब क्वेश्चन कब का है? आरआरबी जेई का है, 28 तारीख पांचवा महीना, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई में जो एग्जाम हुआ था 2003 का है। अगला सवाल क्या है? यह क्वेश्चन एलपी टेक्नीशियन का है 2018 का। वनस्पति भागों या बीज के बजाय कोशिकाओं के मध्य नए पौधे उगाना क्या कहलाता है? टिश्यू कल्चर, टिश्यू कल्चर या उसको पुनर्निर्माण होता है, बहुविखंडन होता है, द्विविखंडन कहा जाता है। क्या कहते हैं सर? क्वेश्चन नंबर तेरह का आंसर जल्दी से एक बार बताइए। क्वेश्चन नंबर तेरह का आंसर फटाफट आप बताएंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह का जो आंसर है क्या होगा? वनस्पति भागों या बीज के बजाय कोशिकाओं के मध्य में नए पौधे का उगना, नए पौधे का उगना क्या कहलाता है? तो नए पौधे का जो उगना है यह हमारा टिश्यू कल्चर कहलाता है। क्या कहलाता है? टिश्यू कल्चर कहलाता है। क्या कहलाता है? Tissue culture. बिना बीज के बजाय जो नए पौधे का जन्म होता है उसको हम लोग कहते हैं टिश्यू कल्चर। क्या कहते हैं? टिश्यू कल्चर। के कोशिकाओं द्वारा नए पौधे का जन्म होता है, this is called the tissue culture. अगला क्वेश्चन जो है, मुझे लग रहा है कि ये क्वेश्चन आप देखते होंगे और एकदम आराम से कर पा रहे होंगे। अगर अभी भी दिक्कत हो रहा है सर तो आपको पेपर में बहुत समस्या होने वाली है। पौधों के तनों या छल्लों के रूप में पाई जाने वाली आकृति जो कि उनकी वृद्धि के लिए सहायक होती है, निम्न में से कौन सा उत्तक पाए जाते हैं? तो पौधों की तने या छल्लों के रूप में, तना या छल्लों के रूप में जो वृद्धि होता है वो कौन से उत्तक के द्वारा होता है? लेटरल मेरिस्मेटिक टिश्यूज के कारण होते हैं, लेटरल मेरिस्मेटिक टिश्यूज के कारण, या कैम्बियम के कारण होता है, या एपिकल मेरिस्मेटिक टिश्यूज के कारण होता है, या वर्टिकल मेरिस्मेटिक टिश्यूज के कारण होता है।
तो हमने बताया है इसके जो ग्रीथ में जो मोटाई में, हमने आपको ये कई बार पढ़ाया है कि अगर पौधे की सर और जड़ में जो वृद्धि हो रहा है वो होता है एपिकल मेरिस्मेटिक टिश्यूज के कारण, एपिकल मेरिस्मेटिक। लेकिन अगर मोटाई में वृद्धि हो रहा है तो वो होता है लेटरल मेरिस्मेटिक टिश्यू। पौधे की मोटाई में जो वृद्धि हो रहा है वो लेटरल मेरिस्मेटिक टिश्यूज के कारण हो रहा है। और आपने देखा होगा कि ये जो ब्रांचेस में वृद्धि हो रहा है ये इंट्राकैलरी टिश्यूज के कारण होते हैं। ओके, ये तीनों। अभी जो आप एक चीज देखे होंगे, ये जो क्वेश्चंस आपके सामने आते हैं, ये क्वेश्चन हमने तो नहीं लगाया है ना, ये क्वेश्चंस एग्जाम के पूछे हुए हैं। अब आप देख पा रहे होंगे, खुद देख रहे होंगे कि कौन कौन सा चैप्टर बायोलॉजी में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखने से हमें यही पता चलता है कि कौन कौन सा चैप्टर से ज्यादा, जैसे प्लांट किंगडम में पौधे के जड़ तना के बारे में, विटामिन, प्रोटीन, समझ में आ रहा है ना, रिप्रोडक्टिव सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम, इन सबसे सवाल ज्यादा पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला सवाल आपका क्या है, डिओडेनम किसका भाग है? डेरोडेनम जो है वो किसका हिस्सा होता है? डेरोडेनम जो होता है वो किसका हिस्सा होता है सर? चलिए डेरोडेनम बताइए ये किसका हिस्सा है? डेरोडेनम जो है वो छोटी आंत का है, बड़ी आंत का है, गोल ब्लैडर का है या अंडाशय का है? डेओडेनम जो है वो किसका हिस्सा है? तो डेओडेनम जो है ये छोटी आंत का हिस्सा होता है। जठर रस का, एचसीएल का, हाइड्रोक्लोरिक एसिड का जो स्राव होता है ये आपके आमाशय में होता है। आमाशय के बाद जो छोटी आंत स्टार्ट होता है, छोटी आंत स्टार्ट होने से पहले और आमाशय के बाद का जो बीच का हिस्सा होता है इसी को हम लोग डेरोडेनम कहते हैं। यह आपके छोटी आंत का हिस्सा होता है। किसका हिस्सा होता है? छोटी आंत का हिस्सा होता है। किसका हिस्सा होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन। डेओडेनम जो है यह आपके छोटी आंत का हिस्सा होता है। सिव ट्यूब और सकोशिका मुख्य रूप से डैश के संचरण के लिए उत्तरदायी होता है। सिव ट्यूब जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर आपका 16 का आंसर एकदम स्पीड में आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर एकदम फास्टली आना चाहिए साथी। सिव ट्यूब हमने बताया कि सिव ट्यूब जो होता है, पत्ते में पानी, मानव शरीर में भोजन, पौधे में देखिए जाइलम और फ्लोएम जो जटिल अस्थायी ऊतक है पौधे में, उसमें सेल डिवीजन नहीं होता है। जाइलम और फ्लोएम में कोशिका का विभाजन नहीं होता है, लेकिन जाइलम में एक ही रास्ता होता है, सिर्फ जल नीचे से ऊपर जाता है। लेकिन फ्लोएम में दो रास्ता होता है, ऊपर जाना और नीचे उतरना। तो आप लोगों का आंसर जो होगा, पौधे में भोजन का, पौधे में भोजन का, इनके पूरे पौधे में कार्बोहाइड्रेट को पहुंचाता है। पौधे में भोजन पहुंचाने का काम जो है ये किसका है? सिव ट्यूब। और सिव ट्यूब जो है ये फ्लोएम का पार्ट होता है। दो चीज होता है ना, दो उत्तक के बारे में आपने पढ़ा होगा, जाइलम जो कि जल का परिवहन करता है, फ्लोएम जो कि भोजन का परिवहन करता है। तो फ्लोएम के अंतर्गत ही पाया जाता है सिव ट्यूब। क्या पाया जाता है? सिव ट्यूब। और सिव ट्यूब जो है पौधे में कार्बोहाइड्रेट का सप्लाई करता है। ठीक है, चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, मानव शरीर में त्वचा का सबसे बाह्यतम परत। तो ये तो बहुत आसान सा सवाल है। त्वचा का सबसे बाह्यतम परत जो होता है वो एपिडर्मिस होता है। क्या होता है? एपिडर्मिस। फिर होता है डर्मिस, फिर होता है आपका फैटी टिश्यू। तो त्वचा का सबसे बाह्यतम हिस्सा जो होगा वो होगा आपका एपिडर्मिस। क्या होगा? एपिडर्मिस जो है ये त्वचा का सबसे बाहरी हिस्सा होता है। डर्मिस जो है ये बीच वाला हिस्सा होता है। सबसे निचला हिस्सा को त्वचा का, त्वचा का सबसे निचला हिस्सा को हम लोग कहते हैं फैटी टिश्यू, जिसको एडिपोज टिश्यू भी कहा जाता है। ये मोटा जैसा यही स्टोर होता है आपका एक्स्ट्रा भोजन जब आप करते हैं तो ये एडिपोज टिश्यू के रूप में आपके शरीर में स्टोर होता है। धीरे धीरे आप फैट होते जाते रहे होते रहते हैं। ओके, चलते हैं अगले सवाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है? एक बार सभी लोग जरा क्वेश्चन को, जरा सेशन को एक बार शेयर कर देंगे जितने भी मेरे प्यारे साथी हैं। सर सब बड़ा खुशी हो रहा है कि आप एक बार पूरे अच्छे से चीजों को पढ़ लिए हैं और पूरा प्रॉपर वे में एक एक क्वेश्चंस को आप कर पा रहे हैं। और मैं आपको ईमानदारी के साथ कह रहा हूं कि 2018 के जितने भी सवाल हैं उसको आप जरूर करके आइएगा। कुछ भी नहीं पढ़े हैं तो 15 क्वेश्चंस करके आएंगे। 15 क्वेश्चंस आप जरूर करके आएंगे पेपर में, एकदम कुछ भी नहीं पढ़े हैं। अगर 2018 के सारे 2-3 हजार क्वेश्चन है, ढाई हजार से 3000 क्वेश्चंस को अगर आपने कर लिया है तो 15 क्वेश्चन जरूर करेंगे। अगर फालतू फालतू क्वेश्चन बनाएंगे उससे एक भी क्वेश्चन नहीं बनने वाला। फ्लोएम के अतिरिक्त निम्नलिखित में कौन से सभी से मिलकर बना? तो फ्लोएम जो है, जाइलम और फ्लोएम, फ्लोएम हमने बताया जटिल स्थायी ऊतक है, वो sieve tube, companion cell, phloem parenchyma और फ्लोएम फाइबर से मिलकर बना होता है। ये चार चीजों से मिलकर बना होता है फ्लोएम। ये एक हेट्रोजेनस टिश्यू होते हैं। तो इसमें आपका जो है फ्लोएम वाहिका नहीं होता है, फ्लोएम वाहिका नहीं होता है। बाकी हर चीज चलनी को नलिकाएं बोले या सह कोशिकाएं बोले या फ्लोएम तंतु बोले, फ्लोएम फाइबर फिलामेंट जिसको कहा जाता है, इन सबसे मिलकर हमारा फ्लोएम बना हुआ है। अब यहाँ नहीं पूछ रहा है कि जल का परिवहन जाइलम के द्वारा, फ्लोएम के द्वारा भोजन का परिवहन। ये क्वेश्चन कब का है? देखिए ग्रुप डी का है, बारह दस दो हजार अठारह शिफ्ट वन का सवाल है। सारे क्वेश्चंस आपको दिख रहे होंगे डेट वाइज। तो हमने सोचा है यह पंद्रह दिन आपको जितने भी एक साल में क्वेश्चन हमने कराया है पंद्रह अप्रैल तक ये सारे क्वेश्चंस को एक बार कंप्लीट करा देते हैं। अगले क्वेश्चन में हम चलते हैं। निम्न में से कौन सा विकल्प तने और जड़ों के शीर्ष में पाया जाता है? तो तने और तने के शीर्ष में और जड़ों में पाया जाता है एपिकल टिश्यू पाया जाता है। क्या पाया जाता है? एपिकल मेरिस्मेटिक टिश्यू पाया जाता है, जो इसके सर में और जड़ में वृद्धि करता है, एपिकल मेरिस्मेटिक टिश्यू करता है। ओके, तो अब चलते हैं अगले सवाल में, बीस नंबर क्वेश्चन।
पहले जो आप एक क्लास में पढ़ते थे, अभी आप वो अब जो पहले आप तीन क्लास में पढ़ते थे 25-25 क्वेश्चन का सीरीज, वो अभी आप एक क्लास में पढ़ रहे होंगे, ज्यादा क्वेश्चंस आप करते हैं। डैश की कोशिकाएं कोनों पर अनियमित रूप से मोटी होती है, स्थूल कोण उत्तक, मृदु उत्तक, दृढ़ उत्तक या वायु उत्तक, बताइएगा। तो पौधों में जो ज्यादा मोटाई, थिकनेस या लचीलापन प्रदान करता है वो होता है आपका कोलेनकाइमा। क्या होता है? कोलेनकाइमा। समझ में आ रहा है ना? स्थूल कोण उत्तक, A is the correct answer होगा। यहाँ पे होगा स्थूल कोण उत्तक। आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? स्थूल कोण उत्तक। पौधे में लचीलेपन का गुण जो है, पौधे में लचीलापन का जो गुण है वो कोलेनकाइमा के कारण आता है। किसके कारण? कोलेनकाइमा उत्तक के कारण आता है लचीलापन का गुण। तो जिस पौधे में लचीलापन जो है, जिस पौधे में लचीलापन कम देखा जाता है उसमें मतलब कोलेनकाइमा कम पाया जाता है। यह आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। चलते हम लोग अगले सवाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है? त्वचा के नीचे और आंतरिक अंगों के बीच कौन सा उत्तक बनता है? जल्दी से बताइए फटाफट। आप लोग एक बार सभी लोग सेशन को शेयर करें। त्वचा के नीचे और आंतरिक अंगों के बीच, त्वचा के नीचे और आंतरिक अंगों के बीच हमने क्या बोला है? त्वचा के नीचे और आंतरिक अंग माना हड्डी के बीच में जो आपका ये कौन सा बनता है? एडिपोज टिश्यू बनता है। यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा बी नंबर, एपिथेलियल नहीं होगा, यहाँ पे वसा होगा, एडिपोज टिश्यू इसी को कहा जाता है। जो हमने क्या बोला, त्वचा का जो ऊपरी हिस्सा होता है, ऊपरी हिस्सा को हम लोग एपिडर्मिस कहते हैं, बीच वाले हिस्सा को हम लोग डर्मिस, और नीचे जो फैट होता है, यह फैट जो है इसको हम लोग एडिपोज टिश्यू भी कहते हैं। जैसे आप एक दिन दो दिन भूखे होते हैं, आपको पता है पोलर बियर जो होता है उसमें एडिपोज टिश्यू बहुत यही गलता है और इसी से वो एनर्जी ग्रहण करता है पोलर बियर। और आदमी में भी ये अगर आप एक दो दिन भोजन नहीं करते तो ऊर्जा का रिसोर्सेस यही हो जाता है, एडिपोज टिश्यू गलना स्टार्ट हो जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग बात करते हैं अगला, पेशी उत्तक कितने प्रकार के होते हैं? What are the types of muscular tissue? पेशिया उत्तक जो है, पेशिया उत्तक जो है ये कितने प्रकार के होते हैं? तो there are types of muscles जो होगा, स्केलेटन मसल हम आपको पढ़ाए थे, कार्डिक मसल हमने आपको कराया, स्मूथ मसल। तो पेशिया मसल जो होते हैं वो जनरली क्वेश्चन देखते ही आप लगा रहे होंगे। और पता है ये जेन्युइन क्वेश्चन क्यों है? हम तो सर यही कराएंगे। देखिए एक चीज क्या होता है बता रहे हैं सर, अगर आप ग्रुप डी में देखिएगा तो कई लोग कहते हैं I am expert, मैं एक्सपर्ट हूं। अगर उसके देखेंगे तो एक ग्रुप डी की तैयारी अगर पिछले 2018 से देखेंगे, 2018 से अभी तक देखेंगे, उनके कम से कम 20 किताब आ चुके हैं, 20 बुक मार्केट में है, 20 बुक, 20 किताब उसके मार्केट में। हो सकता है कल परसों फिर एक किताब आ जाए सिर्फ ग्रुप डी के लिए। क्या आपको लगता है कि ग्रुप डी के लिए 20 किताब पढ़ने होंगे?
बीस किताब सर एक साल में अगर नहीं भी बोलिए तो पंद्रह किताब मार्केट में लाया गया। क्या जरूरी है भाई साहब? बच्चे खरीद रहे हजारों हजार की संख्या में, लाइव भी पढ़ रहे हजार, बीस किताब मार्केट में लाया गया सिर्फ ग्रुप डी की तैयारी के लिए, बीस बुक। वाह। और उस बीस बुक में अगर देखिएगा आप, मैं तो देखता हूं सर, तो लगभग क्वेश्चन का चेंज जो है बहुत कम है, बस इधर से उधर से घुमा के, क्योंकि बच्चा क्वेश्चन कंटेंट नहीं देख रहा है, आप सिर्फ देख रहे हैं बुक का कवर चेंज हो रहा है और बुक के ऊपर नाम चेंज हो रहा है, रैपिड फायर बुक, ये बुक, वो बुक आप खरीद रहे हैं, उससे आप में क्या अंतर आया, क्या चेंज आया? कुछ आया? नहीं आया। दूसरा चीज, 2018 से कई लोग पढ़ा रहे हैं, हम भी पढ़ा रहे हैं ग्रुप डी, आप जानते हैं। अब हो सकता है किसी किसी का मुझे लग रहा है पचास हजार से अधिक सवाल हो चुका होगा फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, पचास हजार से अधिक सवाल। क्या जरूरत है इसका कि फिफ्टी थाउजेंड से अधिक सवाल वेरिएंट चेंज? मेरे पास इतना इतना बुक है, क्वेश्चन छपवाते जाए तो क्वेश्चन बहुत बन जाएगा, कोई जरूरत नहीं। हाँ, आपको थोड़ा लगेगा कि सर क्वेश्चन चेंज नहीं करते, नया नया क्वेश्चन रोज कराते हैं, लेकिन एग्जाम में कुछ होने वाला नहीं है, आपको कुछ याद भी नहीं रहने वाला है और कुछ होने वाला भी नहीं है, आपको पता है ये बात। हमने पहले भी बताया, कल भी बताया कि चार हजार से ज्यादा क्वेश्चन है ही नहीं, चार हजार क्वेश्चन बहुत हैं फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में। बस इस पे रिसर्च कीजिए आप, सिलेक्शन अगर लेना है, लिमिट चीजें पढ़ना है, इंपॉर्टेंट ये नहीं हमारे पास इतना सामान है, इंपॉर्टेंट है कि कितना लेके हम जा रहे हैं एग्जाम हॉल के अंदर। अगर ये क्वेश्चन आपने शायद पांचवा बार या चौथा बार हमसे देखा होगा, शायद ये चौथा या पांचवा बार, तो आपको एक कॉन्फिडेंस आया अंदर में। अब हमें पता है कि पेशिया ऊतक तीन प्रकार के होते हैं, स्केलेटन मसल, कार्डिक मसल और स्मूथ मसल। लेकिन जब आप डेली नए क्वेश्चंस को करेंगे तो ये कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। एग्जाम में जाएंगे और लगेगा ये पढ़े हैं, लेकिन हम चार टिक करें कि पांच टिक करें, इसमें आप रहिएगा, टाइम भी लेगा एक दो मिनट और गलत भी करेंगे। ओके, चलते हैं हम आगे। तो इस चीजों से बचिए जरा, अगर आपको इस बार भी सिलेक्शन लेना है, अन्यथा ये आपका जीवन है, आप ही डिसाइड करिए। दिए गए विकल्प निम्नलिखित में कौन सा विकल्प सही विकल्प का प्रयोग करके रिक्त स्थान को भरे। ये क्वेश्चन rrb ग्रुप डी में सोलह दस दो हजार अठारह शिफ्ट टू का क्वेश्चन है। दिए गए विकल्प निम्नलिखित में कौन सा कथन सही विकल्प का प्रयोग करके भरे। डैश एक सही मछली मछली है, सत्य मछली ट्रू फिश किससे कहे? Dash is a cattle fish होगा, या डॉग फिश होगा, जेली फिश होगा, या सांप होगा। स्नैक को ट्रू फिश किसको कहा जाता है? ट्रू फिश किसे कहा जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से बताइए।
सी नंबर आया है जिसको हम लोग डॉग फिश, ट्रू फिश कहा जाता है। कैटल फिश को भी हम लोग ट्रू फिश नहीं कहते, जेली फिश को भी नहीं कहते, स्नैक्स तो आपको पता ही है। तो यहाँ पे जो डॉग फिश जो है इसको हम लोग ट्रू फिश कहते हैं। थोड़ा सा मछली वाला नेचर और प्रकृति इसमें देखा गया है। ओके, ये भी आपका ग्रुप डी में क्वेश्चन पूछा गया है। आपको लगेगा ये क्वेश्चन कहाँ लाते हैं आप। ओके, तो इन सारे बातों को थोड़ा सा ध्यान रखिए और नया क्वेश्चन के पीछे थोड़ा कम भागिए आप, ठीक है। अगर ज्यादा भागेंगे तो कोई फायदा नहीं होगा। अमीबा की तरह एक जंतु जिसके पास मुंह नहीं होता है, अमीबा की तरह एक जंतु होता है जिसके पास अपना मुंह नहीं होता है, यह अपना भोजन इसकी सहायता से जुटा पाता है। अमीबा जो है अपना भोजन किसकी सहायता से? अब यह भी क्वेश्चन एग्जाम का पूछा गया है, प्लाज्मा झिल्ली, सुडोपिया या भोजन रिक्तिका या एक्टोप्लाज्म, क्या होगा? अमीबा की तरह एक जंतु है, अमीबा की तरह एक जंतु है जिसके पास मुंह नहीं होता है। अब इसके पास मुंह ही नहीं होता है, अब यह भोजन किसके द्वारा करेगा? यह भोजन किसके द्वारा? इसको हम लोग क्या कहते हैं? अमीबा की तरह एक जंतु जिसके पास मुंह नहीं होता है, यह अपना भोजन किसकी सहायता से करता है? तो यह हो गया सुडोपिया के, सुडोपिया, यहाँ पी साइलेंट होता है, सुडोपिया, इसके द्वारा अपना भोजन ग्रहण करता है, यह उससे घेर लेता है भोजन को, तो यह अपना भोजन जो है सुडोपिया के द्वारा ग्रहण करता है। किसके द्वारा? सुडोपिया के द्वारा ग्रहण करता है। अगला क्वेश्चन, हिमेटोलॉजी डैश का अध्ययन किससे संबंधित है? हिमेटोलॉजी जो है ये किससे संबंधित है? हिमेटोलॉजी पौधे के जन्म प्रणाली से, रक्त से, जानवरों के खान पान से या हड्डियों से? तो ये हिमेटोलॉजी आपके रक्त से संबंधित है। हिमेटोलॉजी, लॉजी मतलब होता है किसी चीज को पढ़ना, तो हिमेटोलॉजी जो ऑस्टियोलॉजी, हड्डियों का अध्ययन को हम लोग कहते हैं ऑस्टियोलॉजी। ऑस्टियोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, मानव विकास का अध्ययन आपने पढ़ा होगा एंथ्रोपोलॉजी, क्या पढ़े हैं कि नहीं? एपियोलॉजी, मधुमक्खियों का अध्ययन आपने पढ़ा होगा एपियोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ऑस्टियोलॉजी हो गया आपका, ट्रोपोलॉजी आपका हो गया, जानवरों के खान पान का जो अध्ययन होता है वो ट्रोपोलॉजी के अंतर्गत करते हैं हम लोग, ट्रोपोलॉजी। तो यहाँ पे आपको क्या लेके घर जाना है, ये लेके जाना है कि ट्रोपोलॉजी आप नया चीज देखें, जानवरों के खान पान का जो आदत होता है इसका जो अध्ययन किया जाता है वो ट्रोफोलॉजी के अंतर्गत, ट्रोफोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। अब क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, क्वेश्चन नंबर को जरा ध्यान से देखिएगा सर, क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखिएगा और एक बार सेशन को शेयर करते रहिएगा। देखा, ऑक्सीजन के अभाव में, ऑक्सीजन के अभाव में उच्च तापमान पर जैविक वस्तुओं के उष्मीय रासायनिक अपघटन को क्या कहते हैं? क्लोरोलाइसिस कहते हैं, थर्मोलाइसिस कहते हैं, क्या कहते हैं जल्दी से बताइए। ये क्वेश्चन थोड़ा कठिन लग रहा होगा। चलिए।
तो जल्दी से बताए, ऑक्सीजन के अभाव में उच्च तापमान पर जैविक वस्तुओं के ऊष्मीय रासायनिक अपघटन को क्या कहा जाता है? तो बी नंबर आया, थर्मोलाइसिस कहा जाता है इसको। क्या? ऊष्मीय क्रिया में अणुओं का टूटना, तो ऊष्मा देकर, हीट देकर, जैसे सिल्वर ब्रोमाइड का टूटना, हीट देकर अगर किसी चीज को हम लोग तोड़ते हैं उसको थर्मोलाइसिस कहते हैं। क्या कहते हैं? थर्मोलाइसिस कहा जाता है। तो बी नंबर आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, थर्मोलाइसिस के द्वारा इसको तोड़ा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग आगे चलते हैं। टैकोमीटर का प्रयोग किस किसको मापने में किया जाता है? टैकोमीटर का ये उपकरण वाला सब है, उपकरण से भी सवाल आरआरबी एसएससी ई में 2014 में पूछा गया था ग्रीन पेपर में। तो टैकोमीटर हमने कई बार बताया है कि आरपीएम को, चक्कर प्रति मिनट, आरपीएम रोटेशन पर मिनट को मेजर किया जाता है। रोटेशन पर मिनट को टैकोमीटर मेजर करता है। आपके गाड़ी में लगा रहता है कि चक्का जो शाफ्ट में चक्का कितनी बार घूम रहा है उसको मेजर करता है टैकोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मल्टीमीटर क्या होता है? मल्टीमीटर ये उपकरण से सवाल है, उपकरण से जो क्वेश्चन आया, अभी हम जितना क्वेश्चन कराएंगे ये उपकरण से क्वेश्चन पूछे गए क्वेश्चन से, उपकरण से। तो हमने क्या पूछा, मल्टीमीटर में क्या होता है? मल्टीमीटर करंट और ओम मीटर को, वोल्ट मीटर और ओम मीटर को, वोल्ट मीटर और करंट मीटर को, volt meter, current meter, ohm meter, तीनों मेजर किया जाता है मल्टीमीटर में। तो मल्टीमीटर मतलब मल्टी टैलेंटेड व्यक्ति कहते हैं ना कि डांस भी कर लेता है बहुत अच्छा, गाना भी गा लेता है, पढ़ भी लेता है, साइकिल भी चला लेता है और एग्जाम भी पास कर लेता है, उसे कहते हैं मल्टी टैलेंटेड व्यक्ति है। या मल्टीमीटर जो है यह वोल्ट मीटर को भी मेजर कर लेता है, करंट मीटर का भी काम कर लेता है और ओम मीटर का भी काम कर लेता है। तीनों का आरआरबी जेई का क्वेश्चन है ये मल्टीमीटर। एक बार सभी लोग थोड़ा सेशन को शेयर करके 400 जल्दी से एक बार सभी लोग सेशन को शेयर करेंगे जितने भी मेरे प्यारे साथी हैं। अगला क्वेश्चन, रिएक्टर स्केल, रिएक्टर पैमाने के बारे में निम्नलिखित में क्या गलत है, कौन सा स्टेटमेंट गलत है? देखिए ये 2016 का सवाल, अब कहिएगा पुराना सवाल है, तो जो भी सवाल है ओरिजिनल सवाल है। तो हमने पूछा रिएक्टर स्केल पैमाने के बारे में निम्नलिखित में से क्या गलत है, तो इसे 1935 में चार्ल्स रिएक्टर गुटेनबर्ग के द्वारा विकसित किया गया था, पहला यही स्टेटमेंट है। दूसरा, एक लघु गणितीय पैमाना है, इसे भूकंप तापी पे उपयोग किया नापा जाता है। रिएक्टर का पैमाना 8-9 की तीव्रता का अर्थ है हल्का भूकंप, ये स्टेटमेंट गलत है। 8-9 का मतलब होता है बहुत तेज भूकंप। अरे चाचा जरा 8-9 में आके रहो फिर पता चलेगा कि धीमा है। बाकी हमने क्या क्या सीखा, 1935 में इसका आविष्कार हुआ है, चार्ल्स रिएक्टर ने किया है। यह एक लघु गणितीय पैमाना, इसे भूकंप मापी में उपयोग किया जाता है।
तो रिएक्टर स्केल में अब देखेंगे अगर आठ नौ का भूकंप आ जाए, जैसे गुजरात के कच्छ में आपने देखा था, तो उस तरह का भूकंप अगर आ जाए तो बहुत बड़ी तबाही ला सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है तरल पदार्थों को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो बड़ा अच्छा सा सवाल है कि तरल पदार्थ को मापने के लिए किस उपकरण का, यह भी क्वेश्चन rrb एनटीपीसी का क्वेश्चन पूछा गया है। तरल पदार्थ को मापने के लिए, तरल पदार्थ को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? थ्री का जो आंसर है वह डी नंबर लाए हैं आप, फैदोमीटर। चलिए बहुत लोगों का अलग अलग आंसर है, किसी का ए नंबर आया। आर्द्रता मापी, ये तो ह्यूमिडिटी को मापता है, हाइग्रोमीटर जो है ह्यूमिडिटी को माप-, मापता है, हाइग्रोमीटर ये आपका हाइग्रोमीटर होता है, ह्यूमिडिटी हाइग्रोमीटर जो है ह्यूमिडिटी को मेजर करता है, ये आपका आर्द्रता मापी है। यहाँ पूछा तरल पदार्थ को मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, हाइड्रोमीटर, बी नंबर। बहुत बहुत धन्यवाद। तो हाइग्रो और हाइड्रोमीटर, ये आपका जो है हाइड्रोमीटर है, देखने में लगता है इलेक्ट्रोमीटर जैसा, ये आपके तरल पदार्थ को मापता है। और आर्द्रता मापी फाइदोमीटर, ये आपके ऊंचाई को मेजर करता है, अल्टीमीटर ऊंचाई को मेजर करता है, अल्टीमीटर होता है जो आपके हाइट को मेजर करता है, वो आपका होता है अल्टीमीटर। यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा हाइड्रोमीटर। अगले सवाल में हम चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी के अंदर का वस्तुओं को पता लगाने के लिए किस यंत्र का, तो यहाँ तो सोनार होगा। ये इसमें आपके पराश्रव्य ध्वनि तरंगों का इस्तेमाल होता है, जिसकी आवृत्ति जो होता है वो बीस हजार, बीस हजार एट जेड से अधिक जो आवृत्ति होता है, पराश्रव्य ध्वनि तरंगों का इस्तेमाल किया जाता है सोनार में, जिससे हम समुद्र की गहराई को मेजर कर सकते हैं, समुद्र की गहराई को मेजर कर सकते हैं। देखिए सर, हम एक मिनट डेली आपसे बात करते हैं और आज भी एक बार बात करना है। कितने लोग ने ये सोच लिया है, कितने लोग डेली टेस्ट लगा रहे हैं, जरा जल्दी से पांच टाइप कीजिए, पांच टाइप कीजिए जितने लोग टेस्ट लगा रहे हैं, पांच टाइप करेंगे फटाफट। जितने लोगों ने डेली टेस्ट दे रहे हैं, डेली एकदम सीरियसली बात कर रहे हैं, दो मिनट सुन लीजिएगा। जितने लोग डेली टेस्ट लगा रहे हैं, डेली प्रत्येक दिन आप टेस्ट दे रहे हैं, पांच टाइप कीजिए। अब देखिए वक्त बहुत कम है आपके पास, जो भी समय है, तैयारी का बहुत दिन हो गया है, बहुत लोगों की अच्छी तैयारी हो गया है, अच्छा नंबर आ रहा है। जिसके भी पचहत्तर से कम नहीं आ रहे हैं उसको ज्यादा सीरियस होने की जरूरत है। जिसके भी पचहत्तर से कम नहीं आ रहे हैं, कम आ रहे हैं टेस्ट में, अगर पचहत्तर के करीब या उससे ऊपर आ रहे हैं तो आप दो चीजों पर ज्यादा ध्यान दीजिए। अगर आपका नंबर पचहत्तर नंबर आ रहा है तो मैथ और रीजनिंग आपका अच्छा है, पहला बात मैथ और रीजनिंग आपका बेहतर है, आपको करंट अफेयर्स और बायोलॉजी और फिजिक्स और केमिस्ट्री पे ध्यान देना चाहिए, जिसको पचहत्तर से ऊपर आ रहा है। समझ रहे हैं बात? आपको करंट अफेयर्स ज्यादा अच्छे से ध्यान देना है, आपको बायोलॉजी फिजिक्स केमिस्ट्री पर ध्यान देना है, जिसको पचहत्तर से ऊपर आ रहा है। जिसका पचहत्तर से नीचे नंबर आ रहा है उसका मैथ्स और रीजनिंग गोल है। मैं आपको ईमानदारी के साथ बता रहा हूं।
समझ में आ रहा है ना? टेस्ट वाले डॉट कॉम है सर, बड़ी टीम, लगभग दो सौ ढाई सौ लोगों की टीम, एक विशेषज्ञ की टीम टेस्ट वाले डॉट कॉम पर टेस्ट बनाते हैं। आप जाके वहां पे इनरोल कीजिए और टेस्ट दीजिए। अब से अगर टेस्ट नहीं दीजिएगा तो आपको समस्या बहुत होगी। कुछ क्वेश्चंस ऐसे लग सकते हैं जो कठिन है, लेकिन उसको सीखिए, उसको बनाइए। दूसरा इंपॉर्टेंट बात, फालतू क्वेश्चंस पढ़ना छोड़ दीजिए। अगर आपको लगता है कि कोई नई किताब या कोई नई क्वेश्चन सिलेक्शन दिला देगा आपको, तो आप पढ़िए, अन्यथा आपको कोई न, फिर आपको कोई नहीं रोक सकता एग्जाम में असफल होने से। क्योंकि जेनेटिक चीज जो होता है ना, जड़ जो होता है ना, वही मजबूत होना चाहिए। सर मैंने किसी का भी टेस्ट दे रहे हैं, लेकिन टेस्ट दीजिए, ये नहीं कह रहे टेस्ट, टेस्ट वाले का ही टेस्ट, टेस्ट दीजिए, जिसका भी टेस्ट दे रहे हैं आप दीजिए, बस टेस्ट दे, डेली दीजिए आप, समझ रहे हैं ना बात को? बस टेस्ट आप डेली आप टेस्ट लगाएंगे, बस इस बात का आप ध्यान रखेंगे। समझ में आ रहा है ना? जिसका भी दे रहे हैं आप दीजिए, हम ये नहीं कर रहे सर आप मेरा ही टेस्ट दीजिए, आप उसी का टेस्ट दीजिए। ये टेस्ट देना बहुत जरूरी है, पहला चीज अभी से आप दीजिए। आपने सर तीन साल वेट किया, थ्री ईयर, उसका फायदा आपको क्या मिलेगा कि मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ आफ्टर थ्री इयर्स के बाद हो गया। दूसरा चीज, ये साइंस और स्टैटिक जीएस और करंट अफेयर, एक्चुअली क्या है, रीजनिंग और मैथ में प्रोबेबिलिटी है ज्यादा अच्छे से हम नंबर ला सकते हैं पूरा, और साइंस में भी ला सकते हैं, लेकिन एक कारण है, साइंस में पच्चीस में पच्चीस लाने के लिए आपको एक ही चीज करना होगा, ईमानदारी से बता रहे हैं। हमने बोला ना सर, कई लोग हैं जो पिछले दो साल में बीस किताब निकाल दिए साइंस के, प्रैक्टिस सेट, ये साइंस का किताब, वो साइंस का किताब, कुछ नहीं होने वाला है। और आप उस सारे बुक में एक किताब देख लीजिएगा, यूथ पब्लिकेशन का एक बुक आता है दो हज़ार अठारह का, सारा क्वेश्चन हर बुक में वही मिलेगा आपको। अरे सर आप बच्चे को बता दीजिए ना, यही किताब ले लो पढ़ लो, ठीक है। तो उससे बचना है, हम आपको किसी की बुराई नहीं कर रहे हैं, बस आपको सतर्कता बता रहे हैं क्या क्या करना है और अभी क्या नहीं करना है। तो बस एक किताब आप साइंस का प्रीवियस ईयर और एनसीईआरटी, यही दो किताब है जो रिजल्ट आपको दिला देगा। उससे आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बारे में पता चलता है कि कौन कौन से क्वेश्चंस आ रहे हैं, जो हम कराते हैं डेली, उसी बुक से कराते हैं। कम से कम दो सौ ढाई सौ लोग हैं जो व्हाट्सएप पे डेली मैसेज करते हैं, सर ये क्वेश्चन में दिक्कत है, ये समस्या है, वो यूथ की बुक बनाते हैं और एनसीईआरटी पढ़ते हैं। अगर आपको करना है तो कीजिए, दो ही किताब साइंस में है, तीसरा कोई बुक नहीं है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। अब ज़्यादा हम सर आपको कुछ नहीं कहेंगे, आप खुद समझदार हैं। अगर आपको लगता है और म-, अब एक बच्चे का है क्वेश्चन न्यूमेरिकल, सर न्यूमेरिकल हम 15 अप्रैल के बाद कराएंगे, क्योंकि 7 चैप्टर है फिजिक्स में, फिजिक्स में आपका 7 चैप्टर है जिससे न्यूमेरिकल, और 7 चैप्टर को हमने, मेरे पास क्वेश्चन सेलेक्टेड होके आ गए हैं, 100 क्वेश्चन है, 15 क्वेश्चन आपको हर चैप्टर से कराएंगे और किसी किसी चैप्टर से 10 क्वेश्चन कराएंगे। तो अगर 5 चैप्टर से 15 क्वेश्चन कराते हैं तो 75 क्वेश्चन हो जाते हैं और 25 क्वेश्चन, 12-13 सवाल, तो ये 100 क्वेश्चन हैं न्यूमेरिकल के आपके, और आपको 4000 क्वेश्चन है साइंस में, ज्यादा 1500 फिजिक्स का क्वेश्चन है और 1500 बायोलॉजी का क्वेश्चन है और 1000 केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। बस इतना ही कीजिए आप, क्या जरूरी है 40-50 हजार क्वेश्चन करने की। अब 1500 क्वेश्चन आप कभी कर लीजिए चैप्टर वाइज, तब देखिए मजा आ जाएगा आपको, आप घूमते रहते हैं मिक्स क्वेश्चन में। चलिए आप बात नहीं करेंगे, हो गया। अब लिखा है जहाजों में क्या मापने के लिए इको लोकेशन का उपयोग किया जाता है? तो पानी की गहराई, पानी की गहराई को मापने के लिए, पानी की गहराई को मापने के लिए इको लोकेशन। हम तो क्वेश्चन ओरिजिनल ही कराएंगे, जिसको करना है करे। तो जहाजों में क्या मापने के लिए इको लोकेशन का उपयोग किया जाता है? पानी की गहराई को मापने के लिए इको लोकेशन का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं, दूध के घनत्व को निर्धारित करने के लिए कौन सा उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो दूध के घनत्व को मापने के लिए, क्वेश्चन फटाफट बताइएगा, दूध के घनत्व को मापने के लिए, दूध के घनत्व को मापने के लिए आप हाइड्रोमीटर, लैक्टोमीटर, बैरोमीटर, थर्मामीटर। तो दूध के घनत्व को मापने के लिए आप लैक्टोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। किसका? लैक्टोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। वायुमंडलीय प्रेशर को मापने के लिए बैरोमीटर को, थर्मामीटर का बॉडी के टेम्परेचर को, और हाइड्रोमीटर तरल पदार्थ को, हाइड्रोमीटर तरल पदार्थ को मापने के लिए। ये सारे चीज अगर उपकरण से सवाल आएगा, चैलेंज कर रहा हूं, अभी उपकरण से जितना सवाल करा रहे हैं इसी में क्वेश्चन आएगा। अगर उपकरण से आएगा, हम कम ही चीज पढ़ा रहे हैं ना, लेकिन उसी से क्वेश्चन मिल जाएगा अगर उपकरण से क्वेश्चन पूछा गया तो। अगला क्वेश्चन है, किसी वोल्ट मीटर का उपयोग क्यों किया जाता है, क्या मापने के लिए किया जाता है? वायु की प्रतिरोध, एयर रेजिस्टेंस, या विभवांतर वोल्ट, या फिर चुंबकीय प्रेरण, या विद्युत धारा। आरआरबी जेई 2019 स्टेज 3। हमने क्या बोला है, किसी वोल्ट मीटर का उपयोग क्यों किया जाता है? तो वोल्ट मीटर का इस्तेमाल, भी मीटर जो है, एक ओ मीटर, आ मीटर देखने में एक ही जैसा होगा, यहाँ भी लिखा होगा। वोल्ट मीटर का जो इस्तेमाल होता है वो आपका विभवांतर को, पोटेंशियल डिफरेंस को मापा जाता है, और ये पैरेलल सीरीज में समांतर क्रम में जुड़ा हुआ रहता है, याद रखिएगा। पैरेलल सीरीज, वोल्ट मीटर को हम लोग पैरेलल सीरीज में मेजर करते हैं, पैरेलल सीरीज में जोड़ते हैं वोल्ट मीटर को। एक बार सभी लोग सेशन को जरा शेयर कर देंगे, सभी साथी जितने भी मेरे प्यारे साथी देख रहे हैं, एक बार सेशन पे लाइक शेयर एक बार जल्दी से करिए फटाफट। समझ में आ रहा है कि नहीं?
विद्युत धारा नहीं होगा। आमीटर का इस्तेमाल करते हैं विद्युत धारा को मेजर करने के लिए, आमीटर का इस्तेमाल करते हैं। गैल्वेनोमीटर का उपयोग किया जाता है। गैल्वेनोमीटर का इस्तेमाल किसमें किया जाता है? प्रकाश की दिशा का पता लगाने में, चुंबकीय प्रेरण की दिशा का पता लगाने के लिए, या फिर ध्वनि की दिशा का पता लगाने के लिए, या धारा की दिशा का पता लगाने। गैल्वेनोमीटर, तो गैल्वेनोमीटर का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? गैल्वेनोमीटर आपने देखा है, गैल्वेनोमीटर का इस्तेमाल आरआरबी ग्रुप डी का चौबीस नौ दो हजार अठारह शिफ्ट वन। रेलवे ने जितने यंत्र का क्वेश्चन पूछा है वो सारा यंत्र आपके सामने हमने करा रहा है। गैल्वेनोमीटर का सवाल, तो बहुत लोगों का आंसर आया बी नंबर, चुंबकीय प्रेरण की दिशा पता लगाने में। वाह, अब बहुत लोग बी बोले हैं तो बहुत लोग उसका, अब यहां होगा धारा की दिशा का पता लगाने के लिए डायरेक्शन ऑफ करंट का गैल्वेनोमीटर का जो इस्तेमाल किया जाता है धारा की दिशा का पता लगाने के लिए। धारा के दिशा का हम लोग पता लगाते हैं गैल्वेनोमीटर के द्वारा। किसके द्वारा? गैल्वेनोमीटर के द्वारा हम लोग धारा की दिशा के बारे में जानते हैं, विद्युत धारा का डायरेक्शन कितना है। और विद्युत धारा जो है, याद रखिएगा, विद्युत धारा जो है एक अदिश राशि है, इसमें मैग्नीट्यूड तो होता है, डायरेक्शन नहीं होता है, अपना डायरेक्शन। विद्युत धारा एक अदिश राशि है, इसको हम लोग आमीटर से मेजर करते हैं और गैल्वेनोमीटर का जो इस्तेमाल करते हैं हम लोग, वो हम लोग करते हैं धारा की दिशा। तो धारा का डायरेक्शन किधर है ये गैल्वेनोमीटर बताता है। कौन बताता है? गैल्वेनोमीटर बताता है। तो अब आप आंसर ठीक करेंगे, जल्दी से कान पकड़ लीजिए जो जो गलती की है, और दो बार उठक बैठक कर लीजिए कि आज के बाद हम गलती नहीं करेंगे। ओके, अगला क्वेश्चन, वह उपकरण जिसका उपयोग मोटर गाड़ियों की दूरी मापने के लिए किया जाता है। मोटर गाड़ियों की दूरी मापने के लिए, तो आपके मोटर गाड़ी में हमने बताया तीन तीन मीटर होते हैं सर। एक आपका होता है ये जो मीटर है, देखो एक, एक स्पीड मापने वाला, ये ऐसे घूमता होगा जैसे एक्सलेटर देता है, ये स्पीडोमीटर हो गया, ये हो गया ऑडोमीटर, बोला दस हजार किलोमीटर चल गया, ये एक लाख किलोमीटर आपका गाड़ी चल गया, तो वह उपकरण, तो यहाँ पे होगा आपका ओडोमीटर, जो दूरी मापता है, मोटर गाड़ियों की दूरी मापता है। तो आप लोगों का आंसर क्या आया? बी नंबर ओडोमीटर। बहुत लोग स्पीडोमीटर स्पीड मापता है, दूरी नहीं मापता। स्पीडोमीटर स्पीड मापता है, कितना स्पीड में चल रहा है बउआ, साठ सत्तर अस्सी, स्पीडोमीटर है। थोड़ा सा भी कॉमन सेंस लगाइए, तो पूरा पागले हैं का जो आंसर बता रहा है सी नंबर स्पीडोमीटर वाला। चल जाओगे बाबू, कोई नहीं बचाएगा, हम बता दे रहे हैं। ये भी क्वेश्चन आरआरबी ग्रुप डी का पूछा गया है। अगला सवाल, वाहन की गति जानने में मदद करता है, इसका बताइए। वाहन की स्पीडोमीटर, वेल्टो, वोल्टमीटर या वोल्ट वोलोमीटर या लैक्टोमीटर। तो यहां होगा आपका स्पीडोमीटर, ये आपका स्पीडोमीटर है, ये आपका ओडोमीटर है। और एक होता है आपका टेकोमीटर जो आरपीएम मेजर करता है, आरपीएम रोटेशन। तो वाहन की गति जानने के लिए स्पीडोमीटर होगा, दूरी जानने के लिए ओडोमीटर, कितना दूर चला है ये आपका ओडोमीटर।
अगला क्वेश्चन, इकोलोकेशन का एक प्रकार है कंपन रडार, तो रडार या सोनार, इकोलोकेशन का, इकोलोकेशन जल्दी से बताइए, इकोलोकेशन जो है एक प्रकार है, तो जल्दी से बताइए, आवृत्ति का है, सोनार का है, रडार का है या कंपन है? इकोलोकेशन एक प्रकार है, इकोलोकेशन एक प्रकार का क्या है? जल्दी जल्दी फटाफट आंसर एकदम स्पीड में आना चाहिए साथी। इकोलोकेशन, इकोलोकेशन एक प्रकार का रडार है। रडार सिस्टम जानते हैं ना, रडार क्या करता है? रडार पता करता है कि जैसे आपके बॉर्डर में कोई चीज आ रहा है, किधर से आ रहा है, क्या डायरेक्शन है, कितने स्पीड में, ये सब रडार का काम होता है। विभव अंतर को मापने के लिए वोल्ट मीटर का इस्तेमाल करते हैं, विभव अंतर को मापने के लिए वोल्ट मीटर का इस्तेमाल करते हैं। RRB ग्रुप डी आठ दस दो हजार अठारह शिफ्ट वन, वोल्ट मीटर का इस्तेमाल करते हैं हम लोग विभवांतर को, पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करने के लिए। उस शब्द का चयन कीजिए जो तीसरे शब्द से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा शब्द पहले। तो आमीटर से विद्युत धारा, आमीटर से हम विद्युत धारा को मापते हैं, तो ओम मीटर से हम लोग क्या मेजर करेंगे? ओम मीटर में ऐसा एक सिंबल बना होगा ओम मीटर में, तो ओम मीटर से हम लोग प्रतिरोध को, रेजिस्टेंस को मेजर करते हैं। ओम मीटर से हम प्रतिरोध को, रेजिस्टेंस को मेजर करते हैं, किससे? ओम मीटर से। ओम मीटर से हम लोग प्रतिरोध को, रेजिस्टेंस को मेजर करते हैं। ओम मीटर से हम लोग प्रतिरोध को, रेजिस्टेंस को मेजर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पंद्रह नंबर, डैश का प्रयोग हवा की शक्ति और वेग मापने में करते हैं। लैक्टोमीटर दूध की शुद्धता, स्पीडोमीटर स्पीड बताता है, थर्मामीटर टेम्परेचर बताता है। तो एनीमोमीटर जो होता है यह छत पर या टावर पर लगा दिया जाता है। क्या लगा दिया जाता है? छत पर या टावर पर आपका एनीमोमीटर लगा दिया जाता है। और एनीमोमीटर जो होता है वो तीव्रता को बताता है, वायु की तीव्रता, उसके डायरेक्शन को बताने का काम जो करता है, हवा की शक्ति और वेग के बारे में बताता है एनीमोमीटर। तो हमने आपको यंत्र वाले से क्वेश्चन कराया है, यंत्र वाले से टोटल पंद्रह क्वेश्चन कराया है, यंत्र वाले से, यंत्र वाले से पंद्रह क्वेश्चन आपको कराया है। आपको आज चैलेंज दे रहे हैं सर कि अगर आपको यंत्र से क्वेश्चन पूछा जाएगा, यंत्र से क्वेश्चन पूछा जाएगा, जरा यहां से ध्यान से देखिए, एक नंबर क्वेश्चन से देखिए, एक नंबर क्वेश्चन से टैकोमीटर से स्टार्ट किया था, पंद्रह क्वेश्चन कराए हैं। इस पंद्रह क्वेश्चन को आप सेव करके रख लीजिए। एग्जाम में जब क्वेश्चन आप करके आएंगे, अगर यंत्र से क्वेश्चन होगा, इस पंद्रह में से हमारा एक क्वेश्चन होगा, होगा मतलब होगा। ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से जितने भी यंत्र के सवाल पूछे थे सारा मैंने इकट्ठा किया और एक जगह एक बार में आपको करा दिया। इसको दो तीन बार बस रिवाइज करना होता है, कहानी खत्म। बहुत सारे यंत्र को पढ़ने से कोई फायदा नहीं है।
पांच सौ यंत्र है, पढ़ते रहिए, यंत्र यंत्र करते रह जाइए। ये देखिए क्वेश्चन पूछा क्या जाता है, बस समझाना यही है आपको साहब, आप खुद समझदार हैं, हम आपको यही समझाना। दूसरा बात रोज कहते हैं, अगर आपको अच्छा लगे, ग्यारह बजे हमारा क्लास स्टार्ट होता है। कितना बजे? ग्यारह बजे। दो सौ साथी ऐसे होते हैं जो ग्यारह बजे आ जाते हैं, और दो सौ लोग ऐसे हैं जो आते हैं साढ़े ग्यारह बजे, ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट में, ग्यारह बज के पचास मिनट में। क्यों भाई? अगर आप चाह रहे हैं तैयारी करना तो प्लीज़ आप ग्यारह बजे, मतलब ग्यारह बजे आ जाइए क्लास में, प्रॉपर वे में पूरी क्लास को देखिए, बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा। क्लास कैसा लगा कमेंट में लिखिएगा। अभी पंद्रह अप्रैल तक आपको क्या कराएंगे हम पहले ही बता दे रहे हैं कि पंद्रह अप्रैल तक का जो क्लास होगा, पंद्रह अप्रैल तक अभी दो हज़ार अठारह का यूथ का जितने भी क्वेश्चंस हैं, ये सारे क्वेश्चंस हम आपको कल या परसों से, मतलब मंडे से आपको पेज वाइज जो क्वेश्चंस है वो करा देंगे पंद्रह अप्रैल तक। एक बात हम बताएं, आप अगर कुछ भी नहीं पढ़े ना, अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दो ढाई हज़ार करके जाएंगे तो हो सकता है पंद्रह से लेकर सत्रह अठारह क्वेश्चन तो ऐसे ही करके आ जाएंगे आप पेपर में। पंद्रह से अठारह क्वेश्चन करके आएंगे, गारंटी है, सिर्फ अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करके जाइएगा, और नहीं तो एग्जाम देके आइएगा तो हम क्वेश्चन दिखा देंगे आपको। थ्योरी कराइए सर, हमने थ्योरी के लिए आपको पंद्रह चैप्टर बोला था, इसमें तीन चैप्टर का थ्योरी मैंने करा दिया आपको, और भी आपके बचे हुए हैं कितने चैप्टर, बारह चैप्टर। तो एक चैप्टर हर वीक में एक चैप्टर का थ्योरी कराएंगे, तो चार वीक में चार चैप्टर का थ्योरी कराएंगे, तो थ्योरी भी आपकी क्लास होगी। तो एक बार पहले सारे लोग शेड्यूल में आ जाए, रूटीन में आ जाए, फिर मैं हर चीज़ को कराऊंगा, ठीक है। ओके, आज का क्लास आपका यहीं तक रहेगा। जय हिंद, जय भारत। फिर हम लोग मिलते हैं अगले क्लास में। Okay, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।